मंगलमय पूजनीय संत समाज, सम्माननीय सज्जनों एवं ममता मूर्ति भक्तिमयी माताओं बहनों, प्यारे बच्चों, हर इंसान सुखी होना चाहता है और कुछ उसकी इच्छा हो या ना हो, लेकिन एक इच्छा है, वो सुखी होना चाहता है और ऐसा सुख चाहता है कि जो कभी छूटे ना। अब ये बात अलग है कि सुख के नाम पर वो दुख से मुलाकात कर लेता है। जो काम करता है वो सुख के लिए करता है। अब भ्रम अज्ञान वश वो भले उल्टा काम करके दुख प्राप्त करने लग जाए, लेकिन हर काम सुख के लिए ही करता है। मनुष्य भोजन बनाता है, खाता है सुख के लिए। अब भोजन में ही असावधानी बस खाया, ज़्यादा खा लिया, गलत चीज़ खा लिया, अब दुख शुरू हो गया। मकान बनाता है सुख के लिए, अब लेकिन अब मकान में ही झगड़े झंझट करने लग जाएं, क्रोध करने लग जाएं, तो वही घर अब दुख का कारण। अब भागते हैं लोग घर से, अब इस घर में नहीं रहेंगे। कितने लोग क्रोधित होकर के भाग जाते हैं, नहीं रहेंगे इस घर में, दूर चले जाएंगे कहीं जहाँ सुख सुख केवल मिले। कोई किसी से प्रेम नहीं करता, वो अपने सुख से प्रेम करते हैं। और जहाँ जहाँ सुख लगता है उन उन लोगों से जुड़ जाते हैं, उन उन चीज़ों से जुड़ जाते हैं, उन उन खान पानों से जुड़ जाते हैं। देखो ना, लोगों को जब लगा कि तंबाकू में सुख है तो तंबाकू शुरू कर देता है। खाते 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 बहुत दिन बीत गए और सुख ना मिला, फिर रगड़ के खाता है, अब की शायद सुख मिल जाए, फिर थूक देता है, सुख ना मिला, फिर रगड़ता है, खाता है। ये कितने दिन बीत गए, आज तक सुख ना मिला और आशा लगी है कि शायद मिल जाए। बीड़ी वाले को बीड़ी से, शराब वाले को शराब से, ऐसे हर गंदी आदतों में सुख खोज रहे हैं। यद्यपि ये अज्ञानवश है, लेकिन उनका ये काम सुख के लिए है। तभी तो लोग कहते हैं साहब भोजन एक बार नहीं देंगे चल जाएगा, लेकिन तंबाकू चाहिए। आदत हो गई, आसक्ति हो गई।
शराब पी करके सब कुछ चौपट हो रहा है, घर खराब हो रहा, बच्चे सब बर्बाद हो रहे, जीवन गुजर में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं, शरीर भी रोगी हो रहा है, पैसे सब नष्ट हो ही रहे हैं, यहाँ तक कि ज़मीन भी बिक रही है, फिर भी शराब पीने वाला पीता है। सुख मान रहा है तभी तो पी रहा है। इतनी बड़ी हानि सह करके भी वो शराब पीता है, उसकी यही निश्चयता है कि इससे मुझे सुख मिलेगा, इसको नहीं पीऊँगा तो दुख हो जाएगा। तो क्या इन सब में सुख है? गलत धारणा हो गई, गलत मान्यता हो गई है। इसलिए ये नहीं सोचना चाहिए कि जो जो हम कर रहे हैं उन सब में सुख ही मिलेगा। ये सब दुख के कारण हो गए और बर्बादी विनाश के कारण हो गए। तो जो विवेक पूर्वक हो, जो ज्ञान पूर्वक हो, उसमें सुख मिलता है। ऐसा नहीं कि कुछ भी करते जाएं सुख मिल जाए। केवल मेहनत करने से सुख थोड़े मिल जाता है। कुछ लोग कहते हैं साहब मेहनत करेंगे और मेहनत करने मेहनत का फल मीठा होता है, तो मेहनत करेंगे तो ज़रूर सुख मिलेगा। मेहनत करने से सुख मिलता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि कोई भी मेहनत में सुख मिले। सभी मेहनत में सुख नहीं मिलता। विचारपूर्ण, सकारात्मक हो, कल्याणकारी दिशा हो, और वो काम जो है अच्छे लोगों द्वारा, विवेकवानों द्वारा, उनकी सम्मति द्वारा वो मतलब प्रामाणिक हो, तभी उसमें सुख मिलेगा। और फिर कुल मिलाकर के एक शब्द में, एक बात में सब बात है कि जो विवेक पूर्वक हो, निर्णयपूर्ण कार्य हो, तो वहाँ सुख मिलेगा। और सुख मिलेगा क्या? वो कार्य ही सुख, प्रसन्नता, शांति उत्पन्न करता है। एक चूहा था, तो उसने सोचा कि मेहनत करने से सुख मिलता है, कहानी है, तो मैं भी मेहनत करूँगा, बहुत मेहनत करूँगा, आखिर सुख चाहिए मुझे और मेहनत करने से सफलता मिलती है, तो मेहनत करूँगा, अवश्य मिलेगी। तो गया एक घर में और बड़ी मेहनत करके दरवाजे को काटा, दरवाज़ा काट करके अंदर चला गया और फिर कमरे में गया। एक जगह देखा कि यहाँ भी दरवाज़ा बंद है, रसोई घर जैसा लगा उसे, यहाँ खाने को मिलेगा, न बंद है दरवाज़ा। वहाँ भी दरवाज़ा काटा, अब काट करके अंदर घुस गया। रसोई घर तो नहीं था, एक पिटारा था बड़ा सा, और सोचा कि इसमें कोई खास चीज़ होगी, और उसको भी काटना शुरू किया। और वो हार्ड लकड़ी का बना हुआ, लेकिन काटते काटते उसके खून निकल आए दांतों से। और बड़ी मेहनत के बाद काटा और अंदर घुसा, सोचा अब खाने को मिल जाएगा। और जैसे अंदर घुसा तो वो एक सपेरा का झबिया थी और वो सांप पाल रखा था और उस लोगों को दिखाता था, और उसी की वो टोकरी थी और उसी में सांप था अंदर। और इस चूहा महाशय बड़ी मेहनत से काटे और सोचे कि अंदर अब खाने को मिल जाएगा, और काट करके अंदर घुसा और सांप भूखा तुरंत बैठे बैठे उसको आहार मिल गया, वो चूहे को खा गया। तो सोचो चूहा ने मेहनत तो किया, इतना मेहनत किया कि खून निकल आया दांतों में, लेकिन क्या उसकी मेहनत सफल हुई? स्वयं मारा गया। ऐसे हम सब लोगों को भी अपनी अपनी मेहनत के लिए ध्यान देना चाहिए कि हम जो मेहनत कर रहे हैं क्या सही दिशा में कर रहे हैं या गलत दिशा में कर रहे हैं। सदैव ये ध्यान होना चाहिए। मेहनत तो सभी करते हैं, चोर कम मेहनत थोड़े करता है। अब कितना बुद्धि लगाता, कितना शारीरिक श्रम करता, कितना समय की पहचान रखता। आप अपने घर में स्वयं रखे हैं सामान और थोड़े ही दिनों में भूल जाते हैं, कई बार उसको खोजते खोजते परेशान हो जाते हैं, नहीं मिलता। और चोर आता है रात के अंधेरे में, अपरिचित घर में, और वहाँ घुसता है आनन फानन में, खास चीज़ लेकर के चला जाता है। हैं? वह किसी के घर में जाता है तो वो झाड़ू कटोरी गिलास थोड़े लेता है, खास चीज़ आनन फानन में, अंधेरे में और पराए घर से निकाल करके चला। कितना उसने बुद्धि लगाया और कितनी सजगता सावधानी से काम किया और कितनी मेहनत किया। लेकिन क्या उसकी ये मेहनत, इतनी सावधानी, इतनी सजगता और उसकी बुद्धि क्या उचित है? सारी उसकी अच्छी बातें हैं, लेकिन उसका लक्ष्य, उसका उद्देश्य, उसकी दिशा गलत होने से सब बेकार है। वो निंदनीय है, दंडनीय है और पाप युक्त है, और उसको कभी संतोष नहीं मिलेगा इस कार्य से, चाहे जितना उसने मेहनत किया हो, उसे कभी भी शांति नहीं मिलेगी। और उस मेहनत से उपार्जित चीज़ भी उसके कभी भी काम नहीं आएगी अच्छे ढंग से। चोरों को क्या आपने कभी देखा है कि चोरी करके वे उबर गए हों, उनके बाल बच्चे सुखी हो गए हों और वो सब बढ़िया सजग सावधान होकर के अपनी ज़िंदगी में खुशहाली से जी रहे हों? ऐसा कहीं चोर शराबियों को नहीं देखा गया है।
इसलिए मेरे कहने का मतलब यही है कि हम सब मेहनत तो करें ही, लेकिन मेहनत सही दिशा में हो और साथ साथ भाव, विचार, सदकर्म ये हमारे सब पवित्र हों। और हर चीज़ इन चीज़ों पर विचार करें कि आज जो हमारे जीवन में बहुत पढ़ने लिखने के बाद भी कितना भटकाव आ जाता है कर्मों में, जानने मान मानने में और रहन सहन में। बहुत पढ़े लिखे हैं, जानते मानते हैं, लेकिन संसार की बहिया में चल करके हम हकीकत से दूर चले जाते हैं। और दूरी यही है कि बस लोगों की देखा देखी, लोग ऐसा कर रहे हैं तो हम भी करें, लोग ऐसा खा पी रहे हैं तो हम भी खाएं पिएं, लोग ऐसा पहन ओढ़ रहे हैं तो हम भी पहने ओढ़ें। अब वो उचित है कि नहीं, हमारे शरीर के अनुकूल है कि नहीं, हमारे विचारों के, सिद्धांत के, मर्यादा के अनुकूल है कि नहीं, कोई ख्याल नहीं किया जाता। इसलिए हर चीज़ पर ध्यान होना चाहिए। दूसरों की देखा देखी हमें कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है। एक कंपनी थी, कंपनी के एंट्रेंस में ही दरवाजे पर एक बोर्ड लगा था और बोर्ड में ये लिखा था कि कंपनी में काम करने वाली लड़कियां अगर ढीले कपड़े पहन कर आई हैं तो कंपनी में चलने वाली मशीनों से सावधान रहें, खतरा है। और कंपनी में काम करने वाली लड़कियां अगर चुस्त कपड़े पहन करके आई हैं तो कंपनी में काम करने वाले लड़कों से सावधान रहें, दोनों से खतरा है ना। तो दोनों की मर्यादाएं हैं और एक बीच में होकर के अपनी मर्यादा को और अपनी जिम्मेदारियों को और अपनी आवश्यकताओं को ध्यान में रखते हुए हमारा पहनाव ओढ़ाव ओढ़ाव होना चाहिए। और जो इन चीज़ों को ख्याल नहीं रखेगा तो कहीं ना कहीं धोखा खाएगा और समाज में निंदित होगा, नहीं तो मन से निंदित होगा। इसलिए अपने अपने मन को भी सबको प्रसन्न बना के रखना चाहिए। प्रसन्नता तब होती है जब हमारी सारी मेहनत सही दिशा में हो, सकारात्मक हो और कल्याणकारी हो।